नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education द्वारा बनाया और एक वीडियो में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज से हम एक नया सीरीज शुरू कर रहे हैं दोस्तों आपके Prelims 2021 के लिए, national parks, wildlife sanctuaries and reserves in news. देखिए दोस्तों, UPSC Prelims में जितने भी स्टैटिक क्वेश्चंस पूछता है, पर्टिकुलरली जो बायोडाइवर्सिटी एंड environment से रिलेटेड, वो करंट अफेयर से रिलेटेड रहता है। तो हम आज से ये डिस्कस करने की कोशिश करेंगे जितने भी रिसेंटली न्यूज़ में आया था उससे रिलेटेड नेशनल पार्क्स कौन कौन सा है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज कौन कौन सा है, इंपॉर्टेंट एनिमल्स कौन कौन सा है, वो सब हम डिस्कस करेंगे। तो आज से एक या दो स्टेट्स करके हम डिस्कस करेंगे। शुरू करेंगे Kerala एंड Tamil Nadu से। Kerala एंड Tamil Nadu में जितने इंपॉर्टेंट न्यूज़ आया था बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड, वो हम कवर करने की कोशिश करेंगे, साथ साथ में Tamil Nadu में। इसके साथ Kerala एंड Tamil Nadu में जितने इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, टाइगर रिजर्व है, एलिफेंट रिजर्व है, वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाइएगा दोस्तों। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन दबा के। शुरुआत करते हैं दोस्तों सबसे पहले Kerala से रिलेटेड एक news, gregarious bamboo flowering in Wayanad wildlife sanctuary a threat to wildlife. अब देखिए दोस्तों, ये न्यूज़ हर्षित सर ने अपने डेली न्यूज़ में कवर किया था। हमारे लिए इस न्यूज़ में से क्या निकाल सकते हैं, वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। आपको मैप में मैं दिखा देता हूँ वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये जो मैप आप देख रहे हो ये Kerala, कर्नाटका एंड Tamil Nadu का बॉर्डर है। वायनाड Kerala का नॉर्थर्न पार्ट में एक डिस्ट्रिक्ट है। वायनाड एक लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसी भी है जहां से राहुल गांधी जीत के गया था। एंड वायनाड डिस्ट्रिक्ट के ईस्टर्न साइड में आपको मिलेगा वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ठीक है, ये दो पार्ट में आपको मिल रहा है। अब देखिए वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आता है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व है। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में अलग से एक वीडियो ऑलरेडी मैंने बनाया है, नहीं देखा तो देख लीजिए आप लोग। Nilgiri biosphere reserve one of the important biosphere reserve है। इंडिया का सबसे पहला बायोस्फीयर रिजर्व है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। ठीक है, नीलगिरी ऐसा जगह है जहां western Ghats and eastern Ghats का कॉन्फ्लुएंस है, ये भी ध्यान दीजिएगा। अब देखिए इस मैप में आपको दिख रहा है वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के पास में नागरहोली टाइगर रिजर्व जो कर्नाटका में है। इधर आपको दिख रहा है Brahmagiri wildlife sanctuary and इधर आपको दिख रहा है बंदीपुर टाइगर रिजर्व। तो ये सब वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के आसपास में है। ऐसे भी यूपीएससी में क्वेश्चंस पूछता है, ठीक है, कौन कौन सा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पास में है या दूर में है, कैसे भी पूछ सकता है। तो ये मैप नॉलेज आपको होना बहुत ज़रूरी है। तो इस न्यूज़ में से आप क्या क्या निकाला, wild life Wayanad wildlife sanctuary, Mudumalai tiger reserve, Gudalur forest division. ठीक है, ये सब आता है नीलगिरी बायोस्फीयर में। अब मैं वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स आपके लिए शेयर करता हूँ। Located in Kerala, Wayanad Wildlife Sanctuary is an integral part of Nilgiri Biosphere Reserve established in 1973. तो 1973 में नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व एस्टैब्लिश किया था and Wayanad wildlife sanctuary भी नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में है। It was the first from India to be included in the UNESCO designated World Network of Biosphere Reserve. ठीक है, तो UNESCO designated World Network of Biosphere Reserve में इंक्लूड होने वाला सबसे पहला बायोस्फीयर रिजर्व है इंडिया का नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है। Other wild life parks within the reserve are, देखिए मुदुमलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये मैंने दिखा दिया आपको मैप में, Bandipur national park, Nagarhole national park, Mukurthi national park and Silent Valley. तो इतने एरिया नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर आता है, including Wayanad wildlife sanctuary. Total 344.44 square kilometre है। It is contiguous to the tiger reserves of Nagarhole and Bandipur of Karnataka and Mudumalai of Tamil Nadu. तो इतने टाइगर रिजर्व्स के पास में है वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। कौन कौन सा? Nagarhole, Bandipur and Mudumalai. Kabini river, a tributary of Kaveri river, flows through the sanctuary. ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। कबिनी रिवर कावेरी का एक ट्रिब्यूटरी है, ये इस सेंचुरी से बहती है, राइट। अगला न्यूज़ है दोस्तों, three states plan effective patrolling anti poaching drives. एक मीटिंग कंडक्ट हुआ था Kerala, Tamil Nadu और कर्नाटका के फॉरेस्ट ऑफिशियल्स के बीच में। इसमें इन्होंने प्लान किया इफेक्टिव पेट्रोलिंग के बारे में and anti poaching drives conduct कराने के बारे में। अब देखिए ये न्यूज़ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी ये न्यूज़ में से हमें नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर कितने इंपॉर्टेंट Protected Areas है उसके बारे में पता चलता है। देखिए वैसे स्टाफ आए थे Bandipur, Nagarhole, B R T, B R T मतलब Biligiri Ranganatha Swamy temple wildlife sanctuary, Mudumalai, Sathyamangalam etcetera etcetera. तो हमें पता चल रहा है कि नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर इंपॉर्टेंट एरियाज कौन कौन से हैं। वैसे और एक बार मैं आपको दिखा देता हूं दोस्तों, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर कौन कौन से इंपॉर्टेंट Protected Areas है। ध्यान दीजिएगा, ओनली जो इंपॉर्टेंट है वही मैं बताऊंगा। इधर से शुरू करते हैं, Brahmagiri wildlife sanctuary, Aralam wildlife sanctuary, right, Rajiv Gandhi national park, Bandipur national park, ये एक टाइगर रिजर्व भी है, कर्नाटका में है, ठीक है। इसके नीचे मुदुमलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दिख रहा है आपको, और नीचे Kerala में आपको Silent Valley national park and Mukurthi national park, ये दोनों इंपॉर्टेंट है, राइट। और कौन सा इंपॉर्टेंट है आपको? ये जो शिरवानी फूट हिल्स है, तो शिरवानी फूट हिल्स कहाँ पे, ये भी आपको दिख रहा है इधर नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर। और इधर इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये B R T wildlife sanctuary के बारे में मैंने आपको अभी भी बताया, बी आर टी मतलब बिलिगिरी रंगनाथ स्वामी। अब इधर कोलेगल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। कावेरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इतना इंपॉर्टेंट एरिया है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर, राइट। अगला न्यूज़ है दोस्तों, Pulicat fishes activist oppose move to reduce eco sensitive zone. देखिए पुलिकाट लेक न्यूज़ में आया है। पुलिकाट लेक क्यों आया न्यूज़ में? क्योंकि उधर फ्लेमिंगो फेस्टिवल कंडक्ट हुआ था जनवरी में, ठीक है। वैसे पुलिकाट लेक आंध्र प्रदेश के नेल्लूर डिस्ट्रिक्ट में है। मैं इस वीडियो में इसलिए आपके साथ ये न्यूज़ शेयर कर रहा हूँ क्योंकि ये Tamil Nadu आंध्र प्रदेश का बॉर्डर में आता है, ठीक है। वैसे आंध्र प्रदेश के जितने इंपॉर्टेंट Protected Areas है उसके बारे में अलग वीडियो बनाऊंगा मैं। अब देखिए, over 90,000 birds including storks and pelicans have come from far away places to lake this year, attracting both domestic and foreign tourists. देखिए दोस्तों, ये फ्लेमिंगो फेस्टिवल जनवरी में होता है पुलिकाट लेक में। क्यों होता है? क्योंकि उस टाइम पर काफ़ी ज़्यादा माइग्रेटरी बर्ड्स आता है पुलिकाट लेक में। इवन साइबेरिया से भी आता है माइग्रेटरी बर्ड्स, ठीक है। ये एक अट्रैक्शन है डोमेस्टिक टूरिस्ट के लिए, फॉरेन टूरिस्ट के लिए, राइट। अब पुलिकाट लेक के बारे में, Pulicat is a lagoon Is the second largest brackish water lagoon in India after Chilka lake. देखिए चिल्का लेक के बाद लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लेगून है पुलिकाट लेक, राइट। अब देखिए ब्रैकिश मतलब क्या है? सलेन, नमकीन वाला पानी, ठीक है। It is present in Coromandel region, Andhra Pradesh Tamil Nadu border. अब ये कोरोमांडल रीजन कौन सा है? ये जो एरिया है ना दोस्तों, Tamil Nadu आंध्र प्रदेश का जो बॉर्डर है, ये कोरोमांडल कोस्ट है, ठीक है। Barrier island of Sriharikota separates the lake from Bay of Bengal and is home to Satish Dhawan Space Centre. ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। हमारा सतीश धवन स्पेस सेंटर कहाँ है? श्रीहरिकोटा में। श्रीहरिकोटा कहाँ पे है? बैरियर आइलैंड में, वो पुलिकाट लेक में है। अब देखिए मैं आपको बताऊंगा ये बैरियर आइलैंड क्या होता है। Primary inflows to the Pulicat lake are Arani, Kalangi and Swarnamukhi, ठीक है। तो ये तीन रिवर्स हैं जो पुलिकाट लेक में आके मिलता है। About 96% of the Pulicat Lake is present in Andhra Pradesh, while only 3% is present in Tamil Nadu. तो Tamil Nadu में भी स्प्रेडेड है ये पुलिकाट लेक, 96% आंध्र प्रदेश में, 3% Tamil Nadu में, राइट। अब देखिए फ्लामिंगो फेस्टिवल के बारे में। Festival is an annual event held at Pulicat Lake and Nelapattu bird sanctuary. देखिए पुलिकाट लेक के पास एक Nelapattu bird sanctuary, very very important. It is held to promote tourism in Pulicat and Tamil Nadu. 9000 to 12,000 migratory birds from Siberia visit Pulicat during the winter season for breeding. देखो ब्रीडिंग के लिए साइबेरिया से माइग्रेटरी बर्ड्स आता है करीब 9000 से 12,000 तक, ठीक है, पुलिकाट लेक में। अब ये फ्लामिंगोज के बारे में, greater flamingo is the largest species of flamingo and is the most common and widespread member of the flamingo family. देखो फ्लामिंगो फैमिली में सबसे लार्जेस्ट है greater flamingo, right. It is distributed from Africa and southern Europe through West Asia to South Asia. तो कहाँ कहाँ दिखता है? अफ्रीका में से सदर्न यूरोप तक एंड वेस्ट एशिया से साउथ एशिया तक आपको फ्लामिंगोज मिलेगा। The famous pink birds can be found in warm watery regions on many continents. ये जो पिंक फ्लामिंगो है ना, यही आता है हमारा इंडिया में। Greater flamingos are found in a variety of salt water habitats including salt or alkaline lakes, estuaries, shallow coastal lagoons and mudflats. तो बेसिकली हमारे पुलिकाट लेक जैसे रीजन्स में ग्रेटर फ्लामिंगोज ज़्यादातर आता है। ये जो फोटो में दिख रहा है यही है दोस्तों फ्लामिंगो, पिंक कलर आपको दिख रहा है। During the colder times of the year many of the greater flamingos in Asia migrate to warmer climates, ठीक है। तो कोल्डर टाइम में इसको वार्म क्लाइमेट चाहिए, इसलिए जब कोल्ड हो जाता है ना तब ये वार्म एरिया में माइग्रेट करते हैं। In India the greater flamingos, इसका साइंटिफिक नेम है Phoenicopterus roseus, migrate to fresh water and estuarine habitats across Maharashtra, Andhra Pradesh, Telangana, Rajasthan and some other states. जहाँ भी वेटलैंड्स हैं उधर मैक्सिमम आता है फ्लामिंगोस ब्रीडिंग के लिए, ठीक है। तो इंडिया में कहाँ कहाँ है? महाराष्ट्र में, आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में, राजस्थान में, right. It is listed as least concern under the IUCN red list of threatened species, मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है। लीस्ट कंसर्न मतलब सबसे lowest category IUCN red list में लीस्ट कंसर्न है, मतलब इनका जो हैबिटेट है या इनकी लाइफ इतना थ्रेटन नहीं है, राइट।
अब दोस्तों मैप के साथ आपको मैं दिखा देता हूँ पुलिकाट लेक। ये आपको आंध्र प्रदेश दिख रहा है, इधर आपको Tamil Nadu दिख रहा है। आंध्र प्रदेश एंड Tamil Nadu के बॉर्डर में है पुलिकाट लेक। वैसे मैक्सिमम एरिया जो है आंध्र प्रदेश के पास है, Tamil Nadu के पास केवल तीन परसेंट है, राइट। आप पुलिकाट लेक के ईस्टर्न साइड में आपको बे ऑफ बंगाल दिख रहा है। Bay of Bengal and Pulicat lake के बीच में आपको एक आइलैंड दिख रहा है। इस तरह जो आइलैंड बनता है ना दोस्तों, इसको बोलते हैं बैरियर आइलैंड, ठीक है, because this acts as a barrier, एक बैरियर जैसा काम करता है, है कि नहीं। अब देखिए इस बैरियर आइलैंड में श्रीहरिकोटा है, जहां हमारा लॉन्चिंग स्टेशन है सैटेलाइट का, Satish Dhawan space centre, right. आप नल्लेपाडु बर्ड सेंचुरी पुलिकाट लेक के पास में है, ध्यान दीजिएगा। और आपको स्वर्णमुखी रिवर भी इधर दिख रहा है जो पुलिकाट लेक में आके मिलता है। अगला न्यूज़ है दोस्तों, Tamil Nadu forest department collects 484 turtle eggs at Dhanushkodi beach. ये न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस न्यूज़ में से काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन हमें मिलेगा। सबसे पहले धनुषकोडी के बारे में। धनुषकोडी कहाँ पे है दोस्तों? ये आपको दिख रहा है धनुषकोडी, इंडियन मेनलैंड का साउथ ईस्टर्न टिप है ये। इधर आपको पाम्बन आइलैंड दिख रहा है, ये है पाम्बन आइलैंड। अब ये मेनलैंड को पाम्बन आइलैंड में से कनेक्ट करते हैं एक ब्रिज, उस ब्रिज का नाम है पाम्बन ब्रिज। ध्यान दीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट ब्रिज है। अब देखिए पाम्बन ब्रिज के बाद है पाम्बन आइलैंड। पाम्बन आइलैंड में फेमस प्लेसेस कौन कौन सा है? एक है रामेश्वरम, एक है धनुषकोडी। अब रामेश्वरम कैसे फेमस है आप सबको मालूम है। एक तो रामेश्वरम टेम्पल है, ठीक है, और एक हमारे former president doctor APJ Abdul Kalam ji का बर्थ प्लेस है रामेश्वरम। उधर एपीजे अब्दुल कलाम जी के लिए एक म्यूजियम भी बनाया है जिसको चार साल पहले नरेंद्र मोदी जी ने इनॉग्रेट भी किया था। अब देखिए ईस्टर्न टिप में आपको दिख रहा है धनुषकोडी। धनुषकोडी 1964 में सुनामी की वजह से पूरे डिस्ट्रॉय हो गया था। अब धनुषकोडी में कोई रहता नहीं है, राइट। अब देखिए धनुषकोडी में से श्रीलंका का नॉर्थ वेस्टर्न टिप जो है तलैमानार, इधर तक का डिस्टेंस जो है 24 किलोमीटर है, राइट। अब एडम ब्रिज आपको दिख रहा है इधर। एडम ब्रिज के बारे में ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है, काफ़ी रिलीजियस एरिया है, रामायण में भी मेंशन्ड है एडम्स ब्रिज के बारे में, वो आप सबको मालूम है। अब देखिए और एक इंफॉर्मेशन है इसके बारे में। एक शिपिंग लेन बनाने का प्लान था इस तरह, राइट। उस प्रोजेक्ट का नाम सेतु समुद्रम था। सेतु समुद्रम काफी पुराना प्रोजेक्ट है, पर अभी तक ये हो नहीं पाया। अभी भी चालू है पर काम शुरू नहीं कर पाया, क्योंकि एडम्स ब्रिज को तोड़ना पड़ेगा। अब एडम्स ब्रिज के पीछे इतने सारे रिलीजियस बिलीफ है और एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स भी था, इसलिए प्रोजेक्ट कभी हो नहीं पाया, ठीक है। और देखिए ये सेतु समुद्रम प्रोजेक्ट क्यों लाया था आप समझ गए होंगे। देखिए इंडिया का वेस्टर्न कोस्ट में से अगर बे ऑफ बंगाल की तरफ जाना है, अभी कैसे जाता है, ऐसे घूम के जाता है। अगर ये शिपिंग लेन पॉसिबल होगा तो क्या होगा, इस तरह जा सकते हैं। तो ये जो श्रीलंका पूरा घूमते हैं ना, उसकी जरूरत नहीं है, राइट।
अगला क्या है, देखिए फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कलेक्ट्स 484 टर्टल एग्स। आप देखिए टर्टल भी आ गया इसमें। कौन सा टर्टल है हमारा ईस्टर्न कोस्ट में आके नेस्टिंग करता है? मैंने आपको कई बार बताया है, वो है ओलिव रिडली सी टर्टल। वैसे पौंडीचेरी, Tamil Nadu, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, इन सब बीचेस में, स्टेट्स में जितने भी बीचेस है उधर सारे बीचेस में नहीं, सेलेक्टेड बीचेस में ओलिव रिडली सी टर्टल्स आके नेस्टिंग करते हैं। आप ओलिव रिडली सी टर्टल के बारे में भी देखते हैं। देखिए यूपीएससी का एग्जाम है, हमें एक न्यूज़ को चारों तरफ रिलेट करना पड़ेगा। ओलिव रिडली सी टर्टल आपको दिख रहा है इधर। They are the smallest and most abundant of all sea turtles found in the world, inhabiting warm waters of Pacific, Atlantic and Indian Ocean. देखिए सी टर्टल्स मैक्सिमम है वार्म वाटर्स में मिलेगा, कोल्ड वाटर्स में नहीं। और Pacific Ocean, Atlantic Ocean and Indian Ocean में मैक्सिमम मिलता है। और ये जो ओलिव रिडली सी टर्टल है जो इंडिया में ज़्यादातर दिखता है, ये सबसे स्मॉलेस्ट है। वैसे बहुत सारे टर्टल्स है, for example leather back turtle है जो सबसे बड़ा है टर्टल्स में, राइट, ये भी मैंने आपको बताया है। इसको जायंट लेदर बैक टर्टल बोलते हैं, जो सबसे बड़ा टर्टल है, ठीक है। They are best known for the unique mass nesting called arribada. अब देखिए अरिबाडा मास नेस्टिंग, देखिए ये जब अंडे देने आता है ना, एक बड़ा सा ग्रुप में आता है, थाउजेंड्स का ग्रुप में, एक ही बीच में आता है। ये जो प्रोसेस को अरिबाडा बोलते हैं, या अरिबाडा मतलब नेस्टिंग साइट्स है, nesting sites of sea turtles, right. Arribada नाम ध्यान दीजिएगा। और देखो species is listed as vulnerable, IUCN International Union for Conservation of Nature का रेड लिस्ट में वल्नरेबल स्टेटस है। साइट्स में अपेंडिक्स 1 में है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 जो इंडियन गवर्नमेंट का, उसमें शेड्यूल 1 में है। अब olive ridley face serious threats across the migratory route, habitat and nesting beaches due to human activities. देखिए ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से, हमारी डेवलपमेंट की वजह से, हमारी अनफ्रेंडली फिशिंग प्रैक्टिसेस की वजह से ओलिव रिडली सी टर्टल्स का लाइफ जो है थ्रेट्स में है। अगला न्यूज़ है दोस्तों Kerala में से, the first population estimation of endangered dholes Asiatic wild dog. अब देखिए Kerala में वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में एक प्रोग्राम चला एशियाटिक डॉग्स, जिसको ढोल्स बोलते हैं, इसका पॉपुलेशन एस्टिमेट करने के लिए, और जो टेक्निक यूज किया उसका नाम है स्पेशल कैप्चर रिकैप्चर मॉडल्स। अब देखिए ढोल्स न्यूज में आ गया तो ढोल्स के बारे में जानना जरूरी है। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है ढोल के बारे में, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Dhole is a wild carnivorous animal belonging to the canine family found in Central, South, East and Southeast Asia. देखिए ऐसा स्टेटमेंट्स वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखिए कहाँ कहाँ दिखता है, एशिया में दिखता है, इसको एशियाटिक वाइल्ड डॉग्स बोलते हैं। और देखिए central, south, east and south east, तो नॉर्थ में नहीं है। यूपीएससी में ऐसे भी पूछेगा कि ढोल नॉर्थ में दिखता है कि नहीं, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा। They are also known as Asian wild dogs. Ecological role predator का है, कंजर्वेशन स्टेटस है आईयूसीएन का एंडेंजर्ड कैटेगरी में है। ये सब दोस्तों इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऐसा भी क्वेश्चन पूछता है आईयूसीएन का कौन सा कैटेगरी में आता है, ठीक है। तो species is protected under schedule 2, हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल 2 में है। साइट्स में क्या है, convention on international trade in endangered species, इसमें अपेंडिक्स 2 में है। तो आईयूसीएन का एंडेंजर्ड, साइट्स का appendix two, wild life protection act का शेड्यूल टू, ठीक है। अब इंडिया में first conservation breeding centre for dhole was built at Indira Gandhi zoological park. ये इंदिरा गांधी zoological पार्क में ऐसा पहला कंजर्वेशन ब्रीडिंग सेंटर बनाया था 2014 में। अब ये इंदिरा गांधी zoological पार्क कहाँ पे है? विशाखापट्टनम में है, आंध्र प्रदेश, राइट। अगला न्यूज़ है दोस्तों, Kerala to have one more wild life sanctuary. देखिए वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़, ये आपको मैप दिख रहा है। Kerala में एक नेशनल पार्क है, silent valley national park, Kerala के पालक्काड डिस्ट्रिक्ट में है, बॉर्डर में है Tamil Nadu के। अब देखिए ये जो साइलेंट वैली नेशनल पार्क का बफर जोन जो है, बफर जोन मतलब जो पेरीमीटर एरिया है, ये जो साइलेंट वैली नेशनल पार्क का पेरीमीटर एरिया आपको दिख रहा है जो लाइंस में, इस एरिया को भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर होने वाला है, जिसका नाम है Bhavani wild life sanctuary. Encompassing parts of Mannarkkad and Nilambur forest division region will become the 25th protected area in the state. तो Kerala का 25th protected area होगा ये जो भवानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। वैसे Kerala में जितने Protected Areas है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा आगे। अब दोस्तों Kerala के इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज कौन कौन से देखते हैं। देखिए दोस्तों इतने सारे नाम याद रखना मुश्किल है, फिर भी दोस्तों जब आप ऑप्शंस देखते हो ना, आपको इतना तो याद आना चाहिए कौन से स्टेट से बिलोंग करता है, वो तो आप कोशिश कीजिए। कौन कौन से wild life sanctuaries? Chinnar, Kurinjimala, Periyar, Aralam, Kottiyoor, Shenthuruni, Malabar, Karimpuzha, Chulanur, Parambikulam, Chimmony, Peechi Vazhani, Neyyar, Peppara, Begur, Muthanga, Thirunelli. इसमें से Periyar and Parambikulam tiger reserves भी है। तो Kerala में दो टाइगर रिजर्व्स है, पेरियार एंड परम्बिकुलम, ये इंपॉर्टेंट है। ऊपर से दोस्तों ये सब इंपॉर्टेंट है। अगर कोई भी करंट अफेयर से रिलेटेड न्यूज़ Kerala में इस एरिया से आते हैं ना, तो आप हंड्रेड परसेंट ये सोच लीजिए ज्योग्राफी में इस एरिया के बारे में पूछने के चांस बहुत ज़्यादा है। अब देखो 2019 में जब शबरीमला इश्यू काफ़ी बर्निंग था, आपको पता है शबरीमला इश्यू, शबरीमला टेम्पल में वुमेन एंट्री को लेके काफ़ी बर्निंग टॉपिक रहा था, तब शबरीमला के पास में है ये जो नेय्यार पेपरा वगैरह एरियाज, तो ये नेय्यार पेपरा एरियाज के बारे में प्रीलिम्स में क्वेश्चन आया भी था, ठीक है। तो जितने भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है ये कौन से स्टेट में से रिलेट करते हैं, इतना तो आपको याद होना चाहिए। अब नेशनल पार्क्स कौन कौन सा है? Eravikulam national park, Silent Valley national park, Pampadum Shola national park, Mathikettan Shola national park, Anamudi Shola national park. इसमें साइलेंट वैली नेशनल पार्क मैंने आपको बताया था पालक्काड डिस्ट्रिक्ट में है, जिसके बफर जोन में भवानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आने वाला है। वैसे दोस्तों भवानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी ऐड करना पड़ेगा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वाला लिस्ट में, राइट। अब देखिए नेशनल पार्क में से इसमें जो आनामुडी शोला नेशनल पार्क लिखा है ना दोस्तों, इसके बारे में कुछ बता देता हूं मैं। देखिए आनामुडी वेस्टर्न घाट्स का हाईएस्ट पीक है, वैसे साउथ इंडिया का भी हाईएस्ट पीक बोल सकते हैं। आनामुडी पीक जो है आनामला में है, ठीक है, आनामलई।
तो आनामलाई में वेस्टर्न घाट्स का हाईएस्ट पीक है आनामुडी, उधर एक पार्क भी है national park, Anamudi Shola national park. वैसे चार नेशनल पार्क जो है इडुक्की डिस्ट्रिक्ट में है, एक है पालक्काड। इडुक्की डिस्ट्रिक्ट में आर्च डैम भी है, मैंने आपको कई बार बताया आर्च डैम के बारे में। इंडिया में केवल एक ही आर्च डैम है, एशिया का सबसे लार्जेस्ट आर्च डैम है इडुक्की में जो है। अब देखिए बायोस्फीयर रिजर्व्स कौन कौन सा है। Kerala में दो बायोस्फीयर रिजर्व्स है दोस्तों, एक है Nilgiri biosphere reserve, Western Ghats, Nilgiri hills range of south India. Nilgiri biosphere reserve के बारे में काफी मैंने बता दिया आपको। और एक है Agasthyamalai biosphere reserve, Nilgiri north Kerala में, अगस्त्यमला साउथ Kerala में, ठीक है। देखिए अगस्त्यमला बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में कुछ बता देता हूँ। 2001 में एस्टेब्लिश हुआ था, 3500 स्क्वायर किलोमीटर है। आउट ऑफ Kerala में one two one eight two eight है एंड Tamil Nadu में 1672 है। तो Kerala में ज़्यादा है अगस्त्यमला बायोस्फीयर रिजर्व का, लेकिन Nilgiri biosphere reserve Kerala, Karnataka and Tamil Nadu में, इसमें सबसे ज़्यादा कर्नाटका में है और सबसे कम Kerala में है, ठीक है। अब देखिए, और अगस्त्यमला बायोस्फीयर रिजर्व में सबसे ज़्यादा Kerala में है, कम Tamil Nadu में है। Western Ghats Agasthyamalai sub cluster including all of Agasthyamalai biosphere reserve is a world heritage site. ठीक है, यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट में है हमारा Agasthyamalai biosphere reserve and Agasthyamalai is located in this biosphere area. एक माउंटेन है अगस्त्यमला करके, काफी रिलीजियस एरिया है। अगस्त्यमला भी ये जो अगस्त्यमलाई बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर है, राइट। अब देखो दोस्तों मैप में जितने भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मैंने आपको बोला था, ये पूरा मैप में आपको दिख रहा है 1 से लेके 14 तक। आप इधर से काउंट कीजिए, ये 1 है, ये 14 है, ठीक है, इधर जो 14 आपको मिलेगा। तो ये पूरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का लोकेशन है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इतना जान के रखिए ये वेस्टर्न घाट्स में है पूरा, है कि नहीं, और ये Kerala में है, इसे ज़्यादा ज़्यादा डीप जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब दोस्तों Tamil Nadu के बारे में डिस्कस करते हैं। Tamil Nadu के इंपॉर्टेंट Protected Areas कौन कौन सा है। शुरुआत करते हैं टाइगर रिजर्व से। आपको इस मैप में पूरा टाइगर रिजर्व दिख रहा है। देखिए जहां भी आपको टाइगर का फोटो दिख रहा है ना, ये 1 2 3 एंड 4। देखिए कालाकाड मुंडनथुरई टाइगर रिजर्व आपको इधर दिख रहा है, आनामलाई टाइगर रिजर्व आपको इधर दिख रहा है, मुदुमलाई टाइगर रिजर्व इधर दिख रहा है एंड सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व। तो चार टाइगर रिजर्व है, राइट। अब देखिए वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज कौन कौन सा है। इतने सारे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं दोस्तों Tamil Nadu में। ये पूरा नाम ध्यान रखना बहुत मुश्किल है, फिर भी मैं बता देता हूँ, कोशिश कीजिए। मैंने जैसे बोला नाम याद, ऑप्शन देखने से आपको कम से कम याद आना चाहिए कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं, right. Mudumalai wildlife sanctuary, Mundanthurai wildlife sanctuary, Point Calimere wildlife sanctuary, Indira Gandhi wildlife sanctuary जो कोयम्बतूर में है, Kalakad wildlife sanctuary, Vallanadu blackbuck sanctuary, grizzled giant squirrel wildlife sanctuary, Kanyakumari wildlife sanctuary, Sathyamangalam wildlife sanctuary, Meghamalai wildlife sanctuary. ये कहाँ कहाँ इधर लिखा हूँ दोस्तों। Point Calimere wildlife sanctuary block A and block B, Kodaikanal wildlife sanctuary. Kodaikanal के बारे में और एक इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ। 2019 Prelims में, सॉरी 2018 Prelims में एक क्वेश्चन भी आया था।
चार ऑप्शंस दिया था जिसमें कौन सा है आर्टिफिशियल लेक, तो Kodaikanal was the answer. Kodaikanal lake famous lake है, कोडाईकनाल लेक एक आर्टिफिशियल लेक है, मैन मेड लेक, ध्यान दीजिएगा। Gangaikondan spotted deer sanctuary, Kaveri north wildlife sanctuary and Nellai wildlife sanctuary. तो इतने सारे वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी है Tamil Nadu में। वैसे इस मैप में आपको पूरा आप रिलेट कर सकते हो, बहुत अच्छा मैप है, मैंने Tamil Nadu फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के ऑफिशियल साइट से निकाला है। ये मैप के साथ आप रिलेट करके पढ़ लीजिए, राइट। अगला क्या है, नेशनल पार्क कौन कौन सा है, ये तो आपको ध्यान रखना ही होगा, ज़्यादा नहीं है। गुंडी नेशनल पार्क चेन्नई में है, Gulf of Mannar marine park 21 islands का रिजर्व लैंड है, रामनाथपुरम डिस्ट्रिक्ट एंड टूटीकोरिन में है, ठीक है। ये दो डिस्ट्रिक्ट में फैला हुआ है Gulf of Mannar marine park, ये एक मराइन पार्क है, ध्यान दीजिएगा, राइट। इंदिरा गांधी नेशनल पार्क है कोयम्बतूर में, मुकुर्ती नेशनल पार्क नीलगिरीज में एंड मुदुमलाई नेशनल पार्क नीलगिरीज। तो पांच नेशनल पार्क है। अब दोस्तों फाइनली मैंने आपको Tamil Nadu के भी Protected Areas कौन कौन सा बता दिया, Kerala का भी Protected Areas कौन कौन सा ये भी बता दिया। अब थोड़ा सा मुश्किल है ये सब पूरा रट्टा मारने का, फिर भी मैंने जैसे बोला दोस्तों ऑप्शंस जैसे देखते हो ना आपको रिलेट करना ही पड़ेगा। अब मैंने एक क्वेश्चन बनाया है, इस क्वेश्चन आप आंसर करने की कोशिश कीजिए। इतना सब कुछ मैंने आपको पढ़ाया, अब ये क्वेश्चन देख लीजिए। Consider the following statements which are correct. Kerala and Tamil Nadu share all the biosphere reserves located in respective states. All of the wildlife sanctuaries in Tamil Nadu and are located along the Western Ghats. All of the wildlife sanctuaries in Kerala are located along the Western Ghats. इसमें से कौन-कौन सा सही है, कौन-कौन सा गलत है, इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। अगर आप ये वीडियो ध्यान से सुने हो तो आराम से आप आंसर दे पाओगे। इसी तरह घुमा फिरा के ही यूपीएससी पूछेगा दोस्तों, डायरेक्ट क्वेश्चन मिलना बहुत मुश्किल है, राइट। तो दोस्तों finally that's the end of it. ये वीडियो मैं इधर फिनिश कर रहा हूँ। मुझे पता है थोड़ा सा लंबा वीडियो हो गया, फिर भी दोस्तों काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो था मेरे हिसाब से। आपको कैसे लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। अब दोस्तों इसी तरह इंडिया में जितने भी स्टेट्स है उसमें इंपॉर्टेंट Protected Areas कौन-कौन सा है मैं आपको पढ़ाऊंगा। और।